हेलो फ्रेंड वेल्कम टू माई चैनल मैं हूं रिचा मैं आज आपके साथ एक फेस पेक शेयर करने वाली हूं जो कि टैनिंग पर बहुत ही अच्छा वर्क करता है और बहुत ही इफेक्ट देता है तो जितनी भी आपको टैनिंग हो रखी है अगर आपको कोई किसी भी तरह क तरह को रखिए ज्यसे जदद सेजदा है यह कं भी है तो उसके बहुत अच्छा वंख करतासब और आपको घॉधी शचेंग आपको तो यह बहुत बश्यादा आपको देगा और आप इसको बस बनाना है और बस थोड़ी सी इसमें मेनत है लगाने की मेनत है और थोड़ा सा बनाने का टाइम लगता है बस और देस इट इतना ही है आपको और कुछ भी नहीं करना है तो ये noise pollution थोड़ा सा इग्नोर कर दीजेगा यह बैशें अारी हैं होन वगएर है की तो इसको इंगring करिएगा क्योंकि मैं यहां पर रहती हूं वहां पर बहुत ज़या गाड़ियां और पावज़ा है ऐस तरह है तो इसको इंग्णोर कर III ऑग्णोर बिल्कुल भी माइन मत करिएगा। तो इसरे लगाई गड़ीक्ट में तो यह पोला हूं आपको इस तरह का बेग बना लेना है यह बहुत अच्छा रिजल्ट देगा को और मैं बनारीया है और मैं इसको अपलाई करूंगी और यह पहुत-ज़ादा यलोऑ दिख रहा है लेकिन इतना इन नहीं है इसमें बहुत-ज़ाद दिख रहा है वीडियो में लेकिन इतना यह नहीं है तो यह जब आप इसको लगाएंगे अपलाई करेंगे उसके बाद आप जब दूल देंगे ना 20 मिनट बाद 15 से 20 मिनिट पे आप इसको दो दीजिए सूपने के बाद और आपको रब करके ही इसको निकालना है और यह किस भड़ करना ही पड़ेगा थोड़ा सा क्योंकि थोड़ा टाइम लग जाता है इस तरह से तो फंट में जबसे पहले में डालूंगी थोड़ा सा बेसन जिक्की फ्लार हाई और टैनिंग के बहुत अच्छा होता है यह बेसन तो इसलिए मैं इतना ही ले रही हूं इसके बाद मैं लूँगी थोड़ा सा टेमयटो का जूस और इसको भी मैंने इसको अच्छे से इसको कि यहां पर आती है बहुत ज़ला आवाज बेट ग्राउंड में अपर आती है बहुत ज़ला आवाज बेट ग्राउंड में आपको अच्छा भी रहेगा और आपकी स्किन भी अच्छी हो जाएगी हेल्दी ग्लो भी करने लगती है इस वज़े से मैं थोड़ा सा टर्मारिक पाउडर ले रही हूं और मैं लूंगी रोज वाटर जिस तरह से आपको बनाना है उत्माई आप ले लीजिए मैं अपने सिर्फ फेस के लिए बना रही हूं अभी फिर मैं हैंड्स पे मैं लगा लूंगी बाद में क्योंकि मुझे फुली पैने हुई थी फुल स्लीप का तो इसलिए मेरा चल जाएगा गर आपने हाप स्लीप आपकी तो आप जादा सा बना लीजिए और इस तरह से यूज कर सकते हो तो मैंने इसमें बनी स्पूनी डाला है रोज वॉटर यह मैंने डावर का रोज वॉटर लिया था और मैं इसमें थोड़ा सा हनी डालूंगी यह है डावर का हनी है मैं जाए तो मैं तो भी ले ले गए हूं हूँ है हूँ है थोड़ा सा हनी ले लिया थाथ कर दो इसको फोड़े से के लिए लगाना जेता है तो आपनों में देख लिया है कि इसको बनाया कैसे है मैंने ज्यादा कुछ भी नहीं लगना है बस आपके पास जो जो चीजें आपको रखी हुई है तो सारी चीजों को आपको एक साथ से मिला लेना है और छोड़ी दिर के लिए इसको रख दीजे तो फिर उसके बाद आप लगा सकते हो इस तरह से पूरे बेस पर आपको जहां जहां टैनिक हो रखी वहां लगा लीजिए और छोड़ दीजिए कम से कम बीस 15-20 मिट में तो आपका अच्छे से ड्राइब ही हो जाएगा क्योंकि समर चल रहे है तो ड्राइ तो होना ही है बहुत जन्ती ड्राइब हो जाता है तो मैं यह लगा लेती हूँ फिर आप से बिलते हूँ 15-20 मिनिट के बाद तो फंट दिखिए मेरा यह जो मैंने फेस्ट लगाया था वो अब ट्राइब हो चुका है तो मैं इसको वाश कर लेती हूँ और यह बिल्कुल ताइट हो गया है क्योंकि मैंने इसमें डाला था हनी हनी से आपकी स्किन बहुत ही अच्छी हो जाती है और अगर आपकी स्किन हो रखी होगी या पर आपकी स्किन बहुत अगर डल हो रखी होगी तो उस पर काम करेगा और आप इस तीज को जरूर लगाईए और आपकी टैनिंग को दूर कर लीजिए और मैंने क्या ट्रमेटो जूस भी डाला एड किया था क्योंकि उससे टैनिंग बहुत जल्दी से र कि आपकी उस्ट इस मेरा पेसकर लिया है मेरा पेस एक दम बहुत हो गया है है और आप लोग देख रहे हैं कि मेरी इस्किन एकडम शाइनेधी अनगल को व गई है तो देखिए देख लीजर आप कितना नसदीक से मैं दीखा रही हूं आपको और टेखिए और देखें शाइनिंग भी आप देख सकते हो मेरे फेस पर कितनी अच्छी आ रही है तो मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और शेयर कीजेगा फैमिली मेंबर्स के साथ प्रेंज के साथ सब्सक्राइब कर दीजेगा जो भी आप लोग तो मैं में देख लिया है कि मैंने इसको बनाया कैसे है एंड इसको लगाना कैसे है यह भी आप लोगों ने देख लिया है तो इसका रेजेंट आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा और आपकी स्कीन भी ग्लो में आ जाएगी मतलब जैसी पीसकी आपकी हो रखी होगी उससे आपका 1-2 जो आपका शेड होगा वह अच्छा हो जाएगा और आप इसको अपलाई करेंगे ना तो बहुत ही बहतर रहेगा और आपकी स्कीन ग्लो भी करेगी और जितना भी आपकी स्वेटिंग के वज़े से जो आपकी ओपन पोर्स है वो जो श्रिंक हो जाते है या ओप आपकी स्रिंक भी हो जाएंगे और इससे आपकी जितने भी इसकिन में जो भी प्रॉब्लम हो रखी होगी बहुत ही अच्छा रजल्ट मिलेगा आपको तो आज के लिए इतना ही अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कर दीजेगा शेयर की अपकी जाएगा फैमिल मेंबर्स के साथ फ्रेंड्स के साथ सब्सक्राइब कीजिए जो लोग पी तो बेल आइकन को भी जरूर हिट करिएगा और आप लोग को मेरे वीडियो कैसे लग रहे हैं और मेरा बैक ग्राउंड थोड़ा चेंग है क्योंकि मैं आपको पता ही है मै कहा आई हूं अपनी ममा क्या आई हूं तो वहीं से वीडियो शूट कर रही हूं और थोड़ा सा चेंग आपको मिलेगी लाइफ भी प्रॉब्लम ठ्राइड नहीं होगी लेकिन थोड़ा सा होता है ना इस तरह से कि थोड़ा चेंग भी अच्छा लगता है और थोड़ा से वज़े से थोड़ा सा इंग्रोड दीजेगा वही आपको थोड़ा से प्रॉब्लम हो सकती है बट से कोई प्रॉब्लम नहीं लेकि जो चीर में दिखा रही हूं आपको रेमेडियो जो दिखा रही हूं वह बहुत ज़्यादा एफेक्ट है 100% देंगी आपको तो मुझे कम आपको यह जो अगले वीडियो में बताया है जब मैंने व्लॉग शेयर किया है कि इसके लिए बहुत ज़्यादा खराब हो रखी है तो अब उसके लिए कुछ मुझे करना है तो इसलिए मैंने यह पना लिया है और मैं जब यह अप्लाई कर लूँए और इसके पात क्या र और जरूर से जरूर मुझे बतायेगा जरूर। तीनों ही चीज़े कीजिएगा लाइक शेयर सबसक्राइब्स दो इस दिव Should I की होती है तो फ्लीज नाइक भी करियेगा शेच बहुत किजिए और सब्सक्राइब भी करियेगा मेरे चैनल को और मैं चर